हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. तो आज का टॉपिक है how to reset और factory reset your Windows 10 operating system without losing any data. अगर आप अपने windows 10 को रीसेट करते हैं तो उसके कुछ फ़ायदे हैं। तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है जो आपकी जो सिस्टम की परफॉर्मेंस होती है वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाती है। और अगर आप अपने सिस्टम को जब भी बूट करते हैं या फिर अगर शट डाउन कर रहे हैं, अगर उसमें काफ़ी टाइम लग रहा है तो वो टाइम भी मिनिमम हो जाता है। और आपके सिस्टम में जो भी फाइल, जो भी अननेसेसरी फाइल या फिर टेम्प्रेरी फाइल स्टोर होती हैं तो वो सारी रिमूव हो जाती हैं अगर आप अपने windows 10 को रीसेट करते हैं तो। तो उसके लिए बहुत ईजी स्टेप्स हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने जाना है विंडोज़ आइकन पे, ठीक है। उसके बाद आपने जाना है सेटिंग्स के ऑप्शंस पे। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अपडेट एंड सिक्योरिटी, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको ऑप्शन मिलेगा रिकवरी का, इस पर आपने क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको टॉप पे ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट दिस पीसी का, ठीक है। इसको आपने सेलेक्ट कर लेना है, गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, कीप माई फाइल्स और दूसरा है रिमूव एवरीथिंग, ठीक है। तो कीप माई फाइल्स में क्या होगा कि जो आपके ऐप है, जो भी सॉफ्टवेयर है और जो सेटिंग आपने की है अपने सिस्टम में, जो मॉडिफाई किया है ऑपरेटिंग सिस्टम को, ठीक है, वो सारा रिमूव हो जाएगा, वो सारा डिफॉल्ट मोड पे चला जाएगा। बट जो आपकी फाइल्स हैं, जो आपकी पर्सनल फाइल्स हैं, जो आपके डेस्कटॉप में फाइल पड़ी है, वो सारी सेफ रहेंगी, ठीक है। और जो दूसरा ऑप्शन है रिमूव एवरीथिंग, इसमें क्या होगा, आपका सारा डेटा, सारे ऐप, सारी सेटिंग रिमूव हो जाएंगी, एक फ्रेश windows 10 इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी सेटिंग्स हैं, ये दो ही सेटिंग्स आती हैं, ठीक है। आप दोनों में से कोई सा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसको सेलेक्ट करने से पहले मैं आपको एक बार अपने सिस्टम का डेटा दिखा देता हूँ और जो मेरे सिस्टम की करंट कंडीशन है विंडोज़ एक्टिवेशन की, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहले मैं इसको कट करता हूँ, ठीक है, इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप पे ये डेटा पड़ा हुआ सारा, ये कुछ फाइल्स हैं, ठीक है, और कुछ फोल्डर भी पड़े हुए हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं एक फोल्डर है। तो ये मेरे डेस्कटॉप में डेटा पड़ा हुआ है। उसके अलावा मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरे सिस्टम में दो पार्टीशन है, ठीक है। एक ये सी ड्राइव है जिसके अंदर मेरी विंडो इंस्टॉल हो रखी है, ठीक है। दूसरा मेरे पास एक ई ड्राइव भी है जिसमें मेरा डेटा पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा डेटा मेरे सिस्टम में पड़ा हुआ है, ठीक है। और अगर मैं आपको दिखाऊं कंट्रोल पैनल में जो जो सॉफ्टवेयर मैंने अभी इंस्टॉल करके रखे हुए हैं, अगर मैं आपको वो दिखाऊं, ये वो सारे सॉफ्टवेयर हैं जो मेरे सिस्टम में इस टाइम पे इंस्टॉल है। पर ये सारे सॉफ्टवेयर तो रिमूव हो जाएंगे अगर मैं कोई सा भी ऑप्शन चूज़ करता हूँ, या अगर मैं कीप माई फाइल्स का भी ऑप्शन चूज़ करूँगा तो उसमें भी ये सारे सॉफ्टवेयर रिमूव हो जाएंगे। अगर मैं रिमूव एवरीथिंग वाला ऑप्शन भी चूज़ करूँगा तो उसमें भी सारे सॉफ्टवेयर रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं एक बार आपको दिखा रहा हूँ कि ये सॉफ्टवेयर जो है जो मेरे सिस्टम में भी इंस्टॉल है, और ये मेरा डेटा है जो मेरे डेस्कटॉप पे पड़ा हुआ है, ठीक है। और मैं आपको अपनी विंडोज़ की करंट स्टेटस दिखा देता हूँ कि वो एक्टिवेटेड है इस टाइम पे।
आप देख सकते हैं windows 10 प्रो एडिशन भी यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, 64 बिट का है ये। और जो विंडोज़ है इस टाइम पे स्टेटस उसका वो एक्टिवेटेड है, ठीक है, विंडोज़ मेरा एकदम एक्टिवेटेड है। तो ये तीन चीज़ें मैंने आपको दिखानी थी। एक तो मेरा विंडोज़ जो है वो एक्टिवेटेड है, और दूसरा जो मेरा अदर पार्टीशन है उसमें भी डेटा पड़ा हुआ है, ठीक है, और मेरे डेस्कटॉप पे भी डेटा पड़ा हुआ है, ठीक है। तो मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि आपको कि ये डेटा है वो कोई भी लॉस नहीं होता है, सारा डेटा आपका सेफ रहेगा, ठीक है। और जो आपका विंडो एक्टिवेटेड है वो एक्टिवेटेड ही रहेगा, वो लाइसेंस रिमूव नहीं होगा उसका। तो मैं आपको दिखाता हूँ एक बार प्रैक्टिकल करके इसको। तो मैंने वही विंडो वापस खोल ली है रिकवरी वाली, ठीक है। उसके बाद रीसेट दिस पीसी के अंदर गेट स्टार्टेड पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन है, ठीक है। अगर आप रिमूव एवरीथिंग करेंगे तो ये भी आप कर सकते हैं। अगर आपको एकदम फ्रेश विंडो इंस्टॉल करनी है, सारे सॉफ्टवेयर डेटा डिलीट करना है तो ये भी आप कर सकते हैं। इस केस में आपने क्या करना है, जो भी आपका डेटा है, जो भी आपके डेस्कटॉप में या पार्टीशन में डेटा पड़ा है, उसको आप किसी पेन ड्राइव में बैकअप ले लो उसका, उसके बाद ये ऑप्शन चूज़ कर लो, ठीक है। मेरे केस में मैं आपको ये वाला दिखा रहा हूँ ऑप्शन जिसमें मेरा डेटा सेफ रहेगा, ठीक है, मेरे को कोई बैकअप लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं ये वाला ऑप्शन चूज़ करूँगा, कीप माई फाइल्स वाला। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन आ गया, योर ऐप्स विल रिमूव, जो भी मेरे सॉफ्टवेयर जो मैंने इंस्टॉल किए हुए थे वो सारे रिमूव हो जाएंगे, इसने यहाँ बता दिया है, ठीक है। उसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे एक वार्निंग का मैसेज आया, शायद आपको ये ना आए क्योंकि ये मैसेज इसलिए आया क्योंकि मैंने रिसेंटली अपने विंडोज़ सेवन को windows 10 में अपग्रेड किया था, ठीक है। तो उसके बाद मुझे आया, तो इसमें भी कोई इशू नहीं है। अगर आपने रिसेंटली विंडोज़ सेवन को windows 10 में अपग्रेड किया है, ठीक है, और उसके बाद आप अपने windows 10 को रीसेट कर रहे हैं तो आप इस तरह रीसेट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होता उसमें। तो नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे इसने सारा दिखा दिया है, ready to reset this PC, ठीक है। रिमूव ऐप और प्रोग्राम सारे रिमूव हो जाएंगे, ठीक है, बट जो आपका डेटा है वो सेफ रहेगा, डेटा कोई लॉस नहीं होगा। तो रीसेट पे क्लिक करते हैं, अब ये स्टार्ट हो गया मोड। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, ठीक है, ये सारा ऑटोमेटिकली होता है, आपको कोई पार्टीशन सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है, कोई भी कहीं भी नेक्स्ट क्लिक करने की ज़रूरत नहीं होती है। ये स्टार्ट हो गया अपना, और इसका टाइम लगेगा अभी आप देख सकते हैं मेरे ख्याल से आधा आधे घंटे से चालीस मिनट का टाइम लगता है पूरा कंप्लीट होने में इसको। तो मैं वीडियो थोड़ी फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ अभी।
जैसा कि आप देख सकते हैं जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब मेरा प्रोफाइल लोड हो रहा है, पूरा मेरा windows 10 जो है वो रीसेट हो चुका है और इसमें मेरे को 40 मिनट्स लग गए पूरा कंप्लीट होने में। अब मेरी प्रोफाइल जो है वो लोड हो रही है इसके अंदर। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आप वो रीसेट का ऑप्शन चूज़ करेंगे, बटन को क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको कोई भी सेटिंग करने के लिए ज़रूरत नहीं है, आपको वो क्लिक करके छोड़ देना है, ठीक है। ये सारा प्रोसेस ऑटोमेटिकली चलता है, आपको कोई ऑप्शन नहीं पूछता ये नेक्स्ट करने के लिए या फिर कोई ड्राइव चूज़ करने के लिए। तो आप देख सकते हैं जो मेरा प्रोफाइल है वो लोड हो गया है, ठीक है। और जो मेरा डेस्कटॉप का डेटा था वो एज इट इज़ यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है। कोई भी डेटा मेरा रिमूव नहीं हुआ है, ठीक है। जो डेस्कटॉप में डेटा था वो एज इट इज़ पड़ा हुआ है। और अगर मैं आपको अपना ड्राइव दिखाऊं, जो मेरा एक पार्टीशन और था, ये मेरा सेकंड पार्टीशन था और इसके अंदर भी जो मेरा डेटा है वो सेफ है, ठीक है। कोई भी डेटा लॉस नहीं हुआ है मेरे को। और अगर मैं कंट्रोल पैनल में अपने सॉफ्टवेयर को चेक करता हूँ एक बार, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नो प्रोग्राम आर इंस्टॉल्ड. तो सारे जो सॉफ्टवेयर थे जो मैंने आपको पहले ही बताया था कि सारे सॉफ्टवेयर जो हैं मेरे वो रिमूव हो चुके हैं, ठीक है। पर मेरा जो डेटा है वो सेफ है, मेरे डेस्कटॉप में भी जो डेटा पड़ा था सारा एज इट इज़ पड़ा हुआ है, ठीक है। और एक बार हम विंडोज़ का एक्टिवेशन देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं windows 10 प्रो एडिशन है 64 बिट, और जो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एक्टिवेटेड है, ठीक है। कोई मेरे को लाइसेंस का इशू नहीं आया है। विंडोज़ जो पहले भी एक्टिवेटेड थी वो अभी भी एक्टिवेटेड ही है और मेरा डेटा भी सेफ है, कोई डेटा लॉस नहीं हुआ है मेरे को। तो इस तरह आप अपने windows 10 ऑपरेटिंग सिस्टम को रीसेट कर सकते हैं विदाउट लूजिंग एनी डेटा। तो यही था इस वीडियो में। Thank you, thanks for watching Windows Tech, have a nice day.